Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं CANARA BANK के बारे में, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे भी गिरावट जैसे सारे स्टॉक्स में आज हम लोग डिस्कस किए वैसे ही इसके अंदर भी गिरावट देखने के लिए मिल रही है। तो यहाँ पे क्या है, क्या चल रहा है उसके बारे में हम लोग एक बार डिस्कस करेंगे। ओवरऑल अगर देखा जाए तो CANARA BANK की अगर सिचुएशन हमसे इन शॉर्ट पूछोगे तो हमें लगता है इंप्रूव हो रही है। ये वीडियो को स्टार्टिंग में इसलिए बना दिया ताकि शायद आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट जग जाए। यहाँ पे देखो कंपनी के अंदर चेंजेस क्या हो रहा है पहले तो वो समझो। यहाँ पे देखो कंपनी अभी थोड़ा सा अपना लोन बुक देखा जाए तो वो जैसे कि अभी इंफ्रास्ट्रक्चर पे थोड़ा सा फोकस था, वो थोड़ा सा शिफ्ट करके अब कंपनी रैम सेक्टर मतलब आपका रिटेल, आपका एग्रीकल्चर और आपका एमएसएमई में ले आ रही है, क्योंकि कंपनी को लगता है कि इस इंडस्ट्री में तीनों को मिला के अराउंड चौदह परसेंट की यहाँ पे हम लोग को ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है। और कोई इंडस्ट्री अगर मिला के या अकेले भी चौदह परसेंट अगर ग्रो कर रही है तो वहाँ पे कंपनी एक तरह से अगर देखा जाए अगर लोन प्रोवाइड कर रही है तो डेफिनेटली वहाँ पे लोन की डिमांड बढ़ेगी और साथ ही साथ यहाँ पे बैंक भी तेज़ी से ग्रो पर कर, कर पाएगी, क्योंकि अगर मान लो कि इंटरेस्ट रेट भी थोड़ा सा अगर वहाँ पे हाई साइड दिया जाए तो चांसेस वापस मिलने के वहाँ पे बढ़ जाती है। बस ये है कि गलत कंपनीज को ऐसे मतलब तेज़ी के अंदर ना लोन दिया जाए तो बेटर होता है, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में बहुत सारी कंपनीज नए भी इंटर करने की कोशिश करती है ज़बरदस्ती, क्योंकि वहाँ पे उनको तेज़ी नज़र आ रही होती है और यूजुअली जब बहुत ढेर सारी कंपनीज इकट्ठे घुसने लगती है तो वहाँ पे एनपीएस होने के चांसेस रिस्क बढ़ जाता है। बट अगर ये चीज़ मैनेज करके चला जाए, प्रॉपर थॉरो रिसर्च की जाए कि किसको लोन दिया जा रहा है, तो वो जस्ट ऑपोजिट भी हो जाता है, फिर वहाँ पे आपके एनपीएस होने के चांसेस कम भी हो जाते हैं। तो मतलब गिवन है कि कैसी रिसर्च करती है कंपनी। अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो कंपनी के एनपीए 65 बेसिस पॉइंट से कम हुए। एनपीएस मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट, जो प्रोविजन जिसका बनाया जाता है कि बैड डेट है, ये है, पैसा नहीं मिल पाएगा। जब एक पीरियड के बाद पैसा नहीं मिल पाएगा तो उसको नॉन परफॉर्मिंग असेट घोषित कर दिया जाता है, मतलब कह दिया जाता है कि ये असेट जो हम अपने दिखा रहे हैं बैलेंस शीट में वो किसी काम का नहीं है, वो ऐसे ही पड़ा हुआ है, लोन शायद मिले शायद ना मिले। वैसे तो उसको कंसिडर कर ही लिया जाता है कि नहीं मिलेगा, बहुत रेयर चांसेस होती हैं कि कोई आके वापस दोबारा पैसा दे जाए, बट नॉनदलेस एनपीएस एक तरह से हो जाते हैं, वो बैंक के लिए नुकसान हो जाता है। अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो एनपीए 1.41% है और ग्रॉस एनपीए भी अगर देखा जाए तो यहाँ पे फर्दर और कम होते नजर आ रहा है। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो हम लोग को यहाँ पे एनपीएस कम हो रहे हैं तो वो एक अच्छी बात है। और फिलहाल के लिए अगर देखा जाए तो आरओसी और आरओई वाइज आरओई यहाँ पे 14% की देखने के लिए मिल रही है। रिटर्न ऑन एसेट उतना ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पे फर्दर अगर देखा जाए तो लेवरेज वगैरह ले सकती है कंपनी। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो कंपनी एक तरह से अगर देखोगे तो इनका जो कॉस्ट ऑफ क्रेडिट बोरोइंग थी वो थोड़ा सा यहाँ पे कम हुई है, तो एक तरह से वो भी एक कंपनी के लिए बेनिफिशियल हो सकता है। एक परसेंट से कम होना मतलब बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे आरओसी थोड़ा सा बैंकिंग सेक्टर में लोअर साइड पे रहता है। इसके अलावा अगर सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो वो कंपनी की काफ़ी अच्छी है, जिसके चलते यहाँ पे हम लोग ये कह सकते हैं कि कंपनी की एटलीस्ट वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा नहीं है यहाँ पे। इवन तो यहाँ पे पिछले कुछ समय में अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा हम लोग को यहाँ पे रनअप देखने के लिए मिला है, लेकिन अभी तक देखा जाए तो कंपनी अपने ऑल टाइम हाई वाले फिगर्स को टच नहीं कर पाई है। तो ये काफ़ी एक एक्साइटिंग जर्नी रहने वाली है। मतलब ऑल टाइम हाई पे ऑलमोस्ट पहुँच गई है, कितना ही बचा है यहाँ पे, छः सौ 500 के आसपास है, 536 के आसपास, और टॉप यहाँ पे अगर देखा जाए तो हम लोग का कंपनी का अराउंड 765 के आसपास है। तो तकरीबन मान सकते हो कि 220 के आसपास यहाँ पे फर्दर और यहाँ पे अगर रनअप कंपनी देती है तो अपने ऑल टाइम हाई के आसपास कंपनी पहुँच सकती है। फिलहाल के लिए यहाँ पे नीचे आएंगे हम लोग। यहाँ पे एक बार को अगर देखा जाए कंपनी की रेवेन्यू, तो ये आप लोग देखोगे तो लगातार यहाँ पे बढ़ते जा रही है, स्पेशली कोविड के बाद से अगर देखोगे तो। साथ ही साथ यहाँ पे अगर देखा जाए तो प्रॉफिटेबिलिटी भी कंपनी की तेज़ी से बढ़ते नजर आ रही है। अब यहाँ पे बात कर लीजिए डिविडेंड्स की, तो डिविडेंड्स में आप लोग देख सकते हो कि 2023 में यहाँ पे बारह रुपये पर शेयर का यहाँ पे कंपनी ने डिविडेंड पे किया था। मतलब अगर देखा जाए तो प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रूव होने के साथ साथ अगर कंपनी अपना डिविडेंड भी इंप्रूव कर रही है तो इसका मतलब ये है कि कंपनी विलिंगली आपके साथ अपना प्रॉफिट शेयर कर रही है, जो कि एज अ इन्वेस्टर आपको थोड़ा सा अच्छा लगना चाहिए। अब यहाँ पे अगर देखा जाए उसके बाद कोई और ऐसी हिस्ट्री, तो ऐसा कोई यहाँ पे फर्दर यहाँ पे ल-, कह सकते हो कि लिक्विडिफाई नहीं किया गया है और इक्विटी वगैरह रेज नहीं की गई है। और इसके बाद अगर हम लोग नीचे आते हैं, यहाँ पे डिस्कस करेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे 69 से 62 आई है, और उसके अगेंस्ट में यहाँ पे एफ आईज़ ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है और डी आईज़ ने भी अपनी होल्डिंग यहाँ पे बढ़ाई है, तो वो एक पॉजिटिव फैक्टर है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे 2% से कम हो रही है। चार्ट्स पे चलेंगे तो चार्ट्स पे देखेंगे तो अभी के लिए फिलहाल ये वाले लेवल्स हम लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, जो यहाँ पे ये वाला गैप है, क्योंकि यहाँ पे 50 एम ए भी है और गैप हमेशा काम करता है एज अ बिग सपोर्ट और अ बिग रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे अगर ये वाले लेवल्स ब्रेक करते हैं तो फर्दर यहाँ पे कंपनी नीचे जाते आपको नजर आ सकती है। डाउन साइड पे यहाँ पे आपको अगर नेक्स्ट टारगेट देखना है तो वन सॉरी फाइव फोर्टी वन के आसपास कंपनी नजर आ सकती है और उसके नीचे भी गई तो यहाँ पे 523 के आसपास भी नजर आ सकती है। तेज़ी से गिरावटें आ रही हैं मार्केट के अंदर, तो बहुत ज़्यादा कोई शॉकिंग चीज़ नहीं है अगर यहाँ पे, अ, CANARA BANK भी गिर गई तो। अच्छी कंपनियां भी यहाँ पे गिर रही हैं, बट हम इतना ही कहेंगे कि अगर कंपनी आपकी अच्छी है तो पैनिक क्यों करना है इसमें अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट किया है आपने। मतलब आपको बस इतना देखना है। देखो होता क्या है, मार्केट के अंदर कोई कचड़ा स्टॉक पड़ा हुआ है ना, उसकी वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, अब इसको लोग बेचेंगे, इसको साफ करेंगे, यहाँ से धूल गर्दा उड़ेगा और अच्छे स्टॉक्स पे भी गिरेगा। तो वो चीज़ एक देखने वाली रहती है। बहुत ज़्यादा पैनिक करने वाला हमें सिचुएशन ऐसा कुछ लग नहीं रहा है। मार्केट में काफ़ी चीज़ें हमने देखी भी आज कि यहाँ पे क्यों गिर रहा है, किस लिए गिर रहा है, क्योंकि भाई मार्केट गिरती है तो बहुत ही कॉमन आपका मतलब एक रिफ्लेक्स होता है, कहते हो जाके देखें मार्केट में एक्चुअली हुआ क्या है। तो ऐसी कुछ चीज़ें नज़र नहीं आ रही है। बस ये है कि इन्फ्लेशन वगैरह यूएस में थोड़ा सा परसिस्ट कर गया है 3 साल तक, तो ये बस इतनी सी कह सकते हो कि प्रॉब्लम ला सकता है कि इंटरेस्ट रेट हो सकता है कि जून जुलाई तक ना कम हो, जून तक। तो वो एक चीज़ें देखने वाली है। उसके अलावा और कोई ऐसा कुछ ऐसा मतलब खबर या कह सकते हो न्यूज़ नहीं कि यहाँ पे मार्केट एकदम से क्रैश कर जाए, यहाँ पे 90% 100% गिर जाए, वैसा नहीं है। यहाँ पे 20% 30% बहुत हुआ तो 60% इन मेनी केसेस अगर कंपनी की वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा, जो कि इस केस में नहीं है, गिर सकती है। लेकिन अगर थोड़ा बहुत अगर देखा जाए तो गिरावट है, अगर यहाँ पे 50 ई एम ए, 100 ई एम ए, 200 ई एम ए तक कंपनी आ जाती है तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। रिट्रेसिंग या प्रॉफिट बुकिंग बीच बीच में होनी चाहिए, वो हेल्दी होता है।
अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और फर्दर अच्छा मोमेंटम की बात तो की ही नहीं हमने कि फर्दर अपसाइड मोमेंटम कहाँ मिलेगा। फर्दर अपसाइड मोमेंटम के लिए देखो थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो जाए तो वो बेटर होगा, क्योंकि अभी के लिए तो देखा जाए प्राइस यहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल हो गया है। वॉलेटाइल प्राइस मोमेंटम के बाद ब्रेकआउट इज वेरी स्केरी, मतलब उस केस में अगर आप बाय करते हो तो बहुत ही एक तो फंसे रहोगे कि यहाँ पे हमको क्या करना चाहिए, कहाँ टारगेट लें, क्या करें, कहाँ स्टॉप लॉस लें। दूसरी चीज़ वहाँ पे कोई सिक्योरिटी भी नहीं होती कि यहाँ पे मार्केट एकदम इकट्ठा ऊपर चली ही जाएगी, वो मतलब प्रॉब्लम होता है, उससे हमें थोड़ा सा दूर रहना पसंद करते हैं हम। तो एक तरह से कंसोलिडेशन होगा तभी यहाँ पे हम लोग को एक अच्छे टारगेट्स देखने के लिए मिल सकते हैं, नहीं तो फर्दर यहाँ पे 766 का वीकली टाइम फ्रेम पे अगर देखा जाए तो, नहीं तो थोड़ा सा डेली टाइम फ्रेम देखो तो और भी ऊपर टारगेट हो सकता है। ऊपर विक्स है तो विक्स पे बहुत ज़्यादा टारगेट लेना प्रेफर नहीं करते, तो वीकली टाइम फ्रेम पे हटा के डेली टाइम फ्रेम एक बार देखा जाए तो यहाँ पे इन वाले लेवल्स तक का भी आपको अल्टीमेटली टारगेट देखने के लिए मिल सकता है, जो कि स्टॉक का 815 ऑल टाइम हाई वाला फिगर है। तो ये मतलब एक तरह से कह सकते हो थोड़ा सा आपका मोमेंटम अगर मिलता है तो ये वाला टारगेट्स हो सकते हैं, जो कि आपका 34% तक के लिए हो सकता है। बट उसके लिए फिर से यही चीज़ है कि एक कंसोलिडेशन हम लोग को चाहिए, नहीं तो गिरावट भी आ जाती है, तो कोई उसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। अभी के लिए फिलहाल चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन भी जरूर दबाना अगर आपको ये डिस्कशन प्रोडक्टिव लगी तो। Okay bye.